क्लास टेन वालों, स्वागत है आपका। आज मैं आपके लिए एक क्वेश्चन लाया हूं। सबसे पहले आप क्वेश्चन को समझिए और आप इन सब बातों को ध्यान से समझिएगा, ठीक है। आइए सबसे पहले क्वेश्चन को देखते हैं। यहां पर देखिए, वायु में जलाने से पहले मैग्नीशियम रिबन को साफ क्यों किया जाता है? दोस्तों क्वेश्चन क्या कह रहा है आपसे, सबसे पहले इस बात को समझिए। देखिए आपको एक रिबन दिया है, कौन सा रिबन? तो मैग्नीशियम रिबन दिया है, ठीक है। और आपसे पूछ रहा है कि इस मैग्नीशियम रिबन को जलाने से पहले साफ क्यों किया जाता है, ये आपसे पूछा जा रहा है, ठीक है। दोस्तों यहां पर इसका आंसर दिया हुआ है, मैं आंसर को एक बार पहले पढ़ देता हूं, ठीक है। आप ध्यान से इसको सुनिएगा आंसर को, ठीक है। इसके बाद मैं आपको इसको समझा भी दूंगा। तो आइए पहले इसे सुनिए अच्छे से। यहां पर देखिए, मैग्नीशियम बहुत ही अभिक्रियाशील धातु है, ठीक है। यह वायुमंडलीय ऑक्सीजन से अभिक्रिया कर धात्विक ऑक्साइड बनाती है जो इसी सतह पर जमा हो जाती है, ठीक है। इस परत को हटाने के लिए ही मैग्नीशियम रिबन को साफ किया जाता है, ठीक है, ताकि दहन ठीक प्रकार से हो सके। दोस्तों अब आप इन सब बातों को समझिए। सबसे पहले आप मेरे एक क्वेश्चन का जवाब दीजिए। क्या दोस्तों मैग्नीशियम रिबन में कौन सा धातु होता है? देखिए इस सवाल का जवाब आपके क्वेश्चन में ही दिया हुआ है कि मैग्नीशियम रिबन जो है ना उसमें मैग्नीशियम धातु होता है। ये तो आपके क्वेश्चन से ही पता चल रहा है, ठीक है। देखिए अब क्या होता है, ये जो धातु है मैग्नीशियम, ठीक है दोस्तों, ये धातु ना बहुत बहुत अभिक्रियाशील होता है, ठीक है। अभिक्रियाशील मतलब क्या होता है? मतलब मैग्नीशियम ऐसा धातु है जो बहुत जल्दी रिएक्शन कर लेता है, यानी बहुत जल्दी अभिक्रिया कर लेता है, ठीक है। इसको आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। देखिए होता क्या है, ये जो मैग्नीशियम धातु है ना, ये जब इसको हम खुले में छोड़ देते हैं तो वायुमंडल में जो ऑक्सीजन रहता है, ये ऑक्सीजन, ये कहां का ऑक्सीजन है? तो वायुमंडल में जो ऑक्सीजन रहता है उस ऑक्सीजन से ये मैग्नीशियम रिएक्शन कर लेता है, यानी अभिक्रिया कर लेता है, ठीक है। और जब मैग्नीशियम जो है ये ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करता है तो बनता क्या है? देखिए तो याद रखिए, जब मैग्नीशियम जो है ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करेगा तो मैग्नीशियम ऑक्साइड बनेगा। देखिए ये जो है मैग्नीशियम ऑक्साइड, इसको ना धात्विक ऑक्साइड भी कहते हैं। आपको जो मर्जी है वो बोलिएगा। आप बोल सकते हैं कि मैग्नीशियम ऑक्सीजन से अभिक्रिया करके मैग्नीशियम ऑक्साइड बनाता है, या फिर बोल सकते हैं मैग्नीशियम ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करके धात्विक ऑक्साइड बनाता है, ठीक है। जो आपका मर्जी हो वही आप बोलिएगा, ठीक है। दोस्तों जब ये अभिक्रिया होता है और धात्विक ऑक्साइड बनता है, इसके बाद क्या होता है? देखिए, ये जो है धात्विक ऑक्साइड, ये ना, ये जो है मैग्नीशियम रिबन इसके ऊपर जम जाता है। यानी ये धात्विक ऑक्साइड जो है ना, इस मैग्नीशियम रिबन के ऊपर परत के रूप में जम जाता है। जैसे मान लीजिए यह एक मैग्नीशियम रिबन है, ठीक है, इसके ऊपर ना ये धात्विक ऑक्साइड जो है ना, ये धात्विक ऑक्साइड परत के रूप में जम जाता है। देखिए इसके जमने से होता क्या है दोस्तों, जब ये धात्विक ऑक्साइड मैग्नीशियम रिबन के ऊपर जम जाता है, इससे होता क्या है कि जब हम मैग्नीशियम रिबन को जलाते हैं तो जलाने में काफी परेशानी होती है, अच्छे से मैग्नीशियम रिबन नहीं जलता है। इसीलिए दोस्तों इस मैग्नीशियम रिबन को साफ किया जाता है। क्यों? क्योंकि धात्विक ऑक्साइड जो है ना, इसको हटाने के लिए, इसी धात्विक ऑक्साइड को हटाने के लिए मैग्नीशियम रिबन को साफ किया जाता है, जिससे क्या होता है तो मैग्नीशियम रिबन अच्छे से जल पाता है, यानी इसका दहन जो है, दहन अच्छे से हो पाता है, ठीक है। दोस्तों इन्हीं सब बातों को शब्दों में आपका यहाँ पर लिख दिया गया है, ठीक है। यही सारी बातें हैं जो मैंने आपको अभी बताया। यहाँ पर एक बार फिर से इसे सुन लीजिए आप, ठीक है। यहाँ पर देखिए क्या लिखा हुआ है, मैग्नीशियम बहुत ही अभिक्रियाशील धातु है, ये बात मैंने आपको बताया, ठीक है। यह वायुमंडलीय ऑक्सीजन से अभिक्रिया कर धात्विक ऑक्साइड बनाती है, यह भी मैंने बताया आपको, ठीक है। जो इसकी सतह पर जमा हो जाती है, किसकी सतह पर? तो मैग्नीशियम रिबन की सतह पर जमा हो जाती है। क्या जमा हो जाती है? तो धात्विक ऑक्साइड जमा हो जाती है, याद रखिएगा, ठीक है। यहां पर देखिए, इस परत को हटाने के लिए ही मैग्नीशियम रिबन को साफ किया जाता है ताकि दहन ठीक प्रकार से हो सके। बस इतना सा ही बात है। इसके बाद आपको एक समीकरण लिख देना है, two M G plus O two, यहां पर तीर देके टू एम जी ओ। देखिए ये मैग्नीशियम है, ये ऑक्सीजन है, अभिक्रिया हुआ और बना क्या? एम जी ओ, यानी मैग्नीशियम ऑक्साइड, जिसको हम धात्विक ऑक्साइड भी बोलते हैं, ठीक है। तो इन सब बातों को आप जरूर ही लिख दीजिएगा। दोस्तों एक और बात की, मैं इससे पहले कई सारे क्वेश्चंस का वीडियो अपलोड कर चुका हूं, ठीक है। उसका लिंक जो है ना ऊपर डिस्क्रिप्शन में मैं दे दिया हूं, ठीक है। वहां से जाके आप सारे वीडियो देख सकते हैं और वीडियो को आप लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। Thank you.